इस वीडियो में हम वोल्टेज क्या होता है वो डिस्कस करेंगे। सो वोल्टेज को ही पोटेंशियल डिफरेंस इलेक्ट्रोमोटिव फोर्स भी बोला जाता है। तो यहाँ पे हम देख सकते हैं कि ये एक कंडक्टर है। ये कंडक्टर की कनेक्ट किया है बैटरी को थ्रू दी एक कनेक्टिंग वायर वायर के सहायता से कंडक्टर को बैटरी से कनेक्ट किया गया है। तो यहाँ पे हम देख सकते हैं कि कंडक्टर है, उसमें एटम्स होते हैं तो एटम्स के अंदर पार्टिकल्स होते हैं, इलेक्ट्रॉन्स, प्रोटॉन्स एंड न्यूट्रॉन्स। ये जो इलेक्ट्रॉन्स है कंडक्टर के अंदर के, वो मूव करने के लिए हमको external work external work done चाहिए या एक्सटर्नल एनर्जी चाहिए। तो वो एक्सटर्नल एनर्जी कौन प्रोवाइड करता है? तो बैटरी प्रोवाइड करती है या बैटरी को ही बोल, बोला जाता है इलेक्ट्रोमोटिव फोर्स। तो इलेक्ट्रो एक्सटर्नल इलेक्ट्रोमोटिव फोर्स वो एनर्जी प्रोवाइड करती है ताकि इस कंडक्टर के अंदर के इलेक्ट्रॉन मूव करे। सो, ये बैटरी जो होती है उसमें उसमें पॉजिटिव और निगेटिव दो टर्मिनल्स होते हैं। तो निगेटिव टर्मिनल से इलेक्ट्रॉन्स इलेक्ट्रॉन्स इस कंडक्टर के अंदर के इलेक्ट्रॉन्स रिपेल होते हैं और वो आ, मतलब बैटरी के निगेटिव टर्मिनल से दूर भागते हैं और पॉजिटिव बैटरी के पॉजिटिव टर्मिनल पे अट्रैक्ट होते हैं। तो electrons in this direction flow करते हैं तो करंट उसके अपोजिट डायरेक्शन में फ्लो करता है। तो इस तरह से जब हम एक्सटर्नल बैटरी और और इलेक्ट्रोमोटिव फोर्स या हम बोल सकते हैं वोल्टेज अप्लाई करते हैं तो इलेक्ट्रॉन्स मूव करते हैं और उसके वजह से करंट फ्लो होता है। यहाँ पे हम एक और ये देख सकते हैं सर्किट। यहाँ पे हम देख सकते हैं एक एलिमेंट है, उस एलिमेंट के एलिमेंट को वोल्टेज प्रोवाइड किया गया है। उस एलिमेंट के एक टर्मिनल को हमने ए नाम दिया, दूसरे टर्मिनल को बी नाम दिया। इस इस एलिमेंट के थ्रू अगर हमको चार्ज मूव करना है या करंट फ्लो कराना है तो हमको एक्सटर्नल एनर्जी प्रोवाइड करनी पड़ेगी और वो एनर्जी कौन प्रोवाइड करता है? वोल्टेज सोर्स। तो वोल्टेज वी ए बी क्या है? वोल्टेज वी ए बी है दो पॉइंट के बीच का डिफरेंस, या बोल सकते हैं voltage V A B between these two points A and B is the, ये जो है वो क्या प्रोवाइड करता है in this electric circuit, provide करता है energy to move a unit charge from the A to B. इस uh, मतलब एक unit charge A to B move करने के लिए जो एनर्जी लगती है वो वी ए बी प्रोवाइड करता है वोल्टेज सोर्स। तो वो वोल्टेज uh, कैसे डिफाइन कर सकते हैं हम? D W upon D Q, that means energy divided by charge. तो dW is the energy in joules, dQ is the charge in coulombs and the voltage one volt कैसे डिफाइन कर सकते हैं हम? जूल पर कूलोम या newton metre per coulomb. So voltage का यूनिट है वोल्ट। वोल्टेज का यूनिट वोल्ट इसलिए दिया है क्योंकि इटालियन फिजिस्ट अलेक्जेंड्रो वोल्टा ने वोल्टा के नाम से वोल्ट ऐसा यूनिट दिया है। Voltage is measured in volt, voltage volts में मेजर किया जाता है, तो वोल्टा के नाम से वोल्ट्स यूनिट दिया गया है। और वोल्टा ने फर्स्ट वोल्टाइक बैटरी फाइंड की है। सो वोल्टेज की डेफिनेशन क्या है? वोल्टेज को ही Potential Difference कहा जाता है। दो पॉइंट के बीच का difference, V A B is क्या? दो पॉइंट के, इन दो पॉइंट के बीच का difference is a voltage. So voltage की डेफिनेशन क्या बताती है? It is the energy required to move a unit charge through an element and measure in volts. Same मतलब एक यूनिट चार्ज इस एलिमेंट के थ्रू मूव करने के लिए जो एनर्जी लगती है उसको हम वोल्टेज बोलते हैं और वो वोल्ट्स में मेजर होता है। यहाँ पे हम देख सकते हैं कि ये जो है दो एलिमेंट ड्रॉ किया है और उसके अक्रॉस का जो वोल्टेज है वो डिफाइन किया है। सिर्फ यहाँ पे direction plus and minus polarity लिखी है, दी है, प्लस एंड माइनस साइन दिया गया है। इसके वजह से हम रेफरेंस डायरेक्शन और वोल्टेज पोलैरिटी फाइंड कर सकते हैं। तो यहाँ पे ए को पॉजिटिव दिया है और बी को निगेटिव दिया है, तो हम क्या बोल सकते हैं, ये पॉइंट ए का पोटेंशियल है, ये, ये जो है अभी ये वोल्टेज है ए एंड बी, तो ये वी ए बी है, तो वी ए बी है तो वी ए बी कितना है, नाइन वोल्ट है। तो पॉइंट ए का potential of, of V A B volts higher than point B, तो पॉइंट ए का पोटेंशियल पॉइंट बी के पोटेंशियल से ज़्यादा है। और हम ऐसा भी बोल सकते हैं कि potential at the point A with respect to point B is V A B, तो वी ए बी, ये जो वोल्टेज है वो वी ए बी है। और अ, हम इसको ऐसा बोल सकते हैं वी ए बी लॉजिकली क्या बोल सकते हैं, V A B is equal to minus V B A. अगर हम बी से ए तक जाए तो ये क्या आ जाएगा, minus nine, V B A is equal to minus nine volt आ जाएगा। V A B plus nine volt, V B A minus nine volt. तो इसके वजह से V A B is equal to minus V B A मिलता है। तो यहाँ पे हम देख सकते हैं सेम वोल्टेज के दो रिप्रेजेंटेशंस है। तो फर्स्ट जो फिगर है ए, फिगर ए में क्या है, पॉइंट ए, ये जो है ये नाइन वोल्ट अबाव है पॉइंट बी से, नाइन वोल्ट ज़्यादा है पॉइंट बी से। और दूसरे फिगर में हम देख सक, देख सकते हैं पॉइंट बी जो है minus nine volt above the point A. So हम ऐसा बोल सकते हैं कि nine volt drop from nine voltage drop from the A to B is same as a nine voltage rise from the B to A. अगर वोल्टेज ड्रॉप होता है ए टू बी, अगर नाइन वोल्ट है तो वोल्टेज राइज हो रहा है from the B to A, ये वोल्टेज राइज फ्रॉम हो रहा है from the B to A, ये सेम है एज, सेम है as the voltage drop from the A to B. So हम ऐसा बोल सकते हैं clearly nine volt voltage drop from the point A to B, ये सेम है nine volt voltage rise from the B to A. हम ऐसा भी बोल सकते हैं कि voltage drop from the A to B is same, ये सेम है voltage rise from the B to A. Voltage drop from the A to B same है voltage rise from B to A. तो कौन से भी इलेक्ट्रिक सर्किट में जो दो बेसिक वेरिएबल्स होते हैं, एक तो करंट होता है और दूसरा वोल्टेज होता है। तो करंट एंड वोल्टेज डिफाइन करने के करने के लिए हम टर्म सिग्नल यूज़ करते हैं। करंट एंड वोल्टेज को हम सिग्नल बोलते हैं। अल्सो इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वेव्स को भी हम सिग्नल ऐसा बोलते हैं, क्योंकि ये current, voltage and electromagnetic wave ये जो टर्म्स है ये कम्युनिकेशंस में भी यूज़ होते हैं। इसके वजह से कम्युनिकेशन, कम्युनिकेशन में ये terms current, voltage and electromagnetic waves use किए जाते हैं टू कन्वे द इंफॉर्मेशन। एक पॉइंट से दूसरे जगह पे इंफॉर्मेशन कन्वे करने के लिए ये सिग्नल्स यूज़ किए जाते हैं। इसके लिए हम इसको current, voltage and E M waves को हम सिग्नल्स बोलते हैं। एंड इंजीनियर्स जो होते हैं वो प्रेफर करते हैं टू कॉल this terms को सिग्नल ऐसा बोलना, क्योंकि uh, इन, इनका इम्पोर्टेंस है in communication and other disciplines. हमने ऑलरेडी देखा है, देखा है कि करंट में इलेक्ट्रिक करंट जब हमने डिफाइन किया था तो उसके दो टाइप्स थे, एक तो डीसी करंट एंड एसी करंट। उस, आ, वैसे ही, वैसे भी आ, ये जो होता है वोल्टेज जो होता है वोल्टेज के भी दो टाइप्स होते हैं, एक तो DC voltage and another is AC voltage.
अगर वोल्टेज कांस्टेंट रहता है, अगर टाइम भी चेंज रहा हुआ तो भी वोल्टेज कांस्टेंट रहता है तो उसको डीसी वोल्टेज बोलते हैं और डीसी वोल्टेज कैपिटल वी से डिनोट किया जाता है। और डीसी वोल्टेज कौन जनरेट करता है? तो battery generate DC voltage. And the sinusoidally time varying voltage, जो वोल्टेज टाइम के साथ चेंज होता है उसको बोलते हैं एसी वोल्टेज या साइनोसाइडली टाइम वेरिंग वोल्टेज, वो स्मॉल we से डिनोट किया जाता है। और एसी वोल्टेज जो है वो इलेक्ट्रिक जनरेटर जनरेट करते हैं या इलेक्ट्रिक जनरेटर प्रोड्यूस करते हैं। इसके साथ साथ और एक इम्पोर्टेंट पॉइंट है कि इलेक्ट्रिक करंट जो होता है ये थ्रू दी एलिमेंट होता है, बट इलेक्ट्रिक वोल्टेज जो होता है वो ऑलवेज अक्रॉस एन एलिमेंट। अगर हम ये दो पॉइंट के अक्रॉस वोल्टेज को मेजर करते हैं, अगर करंट मेजर करना है तो हमको थ्रू दी एलिमेंट मेजर करना पड़ेगा। दैट मीन्स ये जो वायर है, ये जो कनेक्टिंग वायर है उसके, उसके, उसके बीच में हमको करंट मीटर डालना पड़ेगा टू मेजर दी करंट। और यहाँ पे सिंपली वोल्ट मीटर और मल्टीमीटर कनेक्ट करना पड़ेगा to measure the voltage. So ये था डिस्कशन अबाउट दी वोल्टेज और Potential Difference.